Whitney Wolfe Herd जो कि Bumble dating app की फाउंडर और CEO हैं, वो दुनिया के world's youngest self made women billionaire के लिस्ट में शामिल हो गई है। इसके साथ ही 31 की एज में विटनी जो है ऐसी यंगेस्ट वुमेन भी बन गई है जो कि अपने कंपनी को यहाँ पे पब्लिक लेके गई है, जहाँ पे उन्होंने अपने कंपनी को आईपीओ के लिए भी debut करवाया। मैं आपको बता दूं कि Bumble dating app की जब से शुरुआत रही है तो वो शुरू से ही राइट रीजंस के लिए न्यूज़ में रही है, जहां पे मैं बता दूं कि Bumble जो है वो एक वुमेन सेंट्रिक Dating App है, जहां पे इस ऐप में जो है कई सारे ऐसे नए फीचर्स ऐड किए गए हैं जहां पे जो वुमेन है उसको एम्पावर करता है ये ऐप। Wall Street पे जब Bumble का स्टॉक ओपन हुआ तो वो $76 पे ट्रेड कर रहा था, जो कि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई था, क्योंकि Bumble का जो इनिशियल ipo price था पर शेयर वो यहाँ पे $43 रखा गया था। वहीं पे पहले दिन में ही Bumble के स्टॉक में जो है तकरीबन 67% का जंप देखने को मिला है। और मैं बता दूं इसी जंप के चलते Bumble के CEO और फाउंडर Whitney Wolfe Herd की जो वेल्थ है वो भी यहाँ पे इंक्रीज हुई है, जहाँ पे मैं बता दूं कि आज के टाइम पे उनकी वेल्थ यहाँ पे टोटल बताई गई है 1.5 बिलियन डॉलर्स की। इसके साथ ही Bumble का जो टोटल वैल्यूएशन है यानी कि टोटल वर्थ है वो यहाँ पे 13 बिलियन डॉलर्स का हो चुका है। वहीं पे जब ब्लूमबर्ग के एक टेलीविजन इंटरव्यू में विटनी से उनके बिजनेस जर्नी और इस नए हासिल किए हुए बिलियनर स्टेटस के बारे में पूछा गया तो विटनी ने यहाँ पे बताया कि होपफुली आने वाली फ्यूचर में ये जो चीज़ नॉर्मल हो जाएगी, जहाँ पे और भी उनकी तरह जो वुमेन है वो आगे बढ़ के आएंगी और वो भी आने वाले टाइम में बिलियनियर का स्टेटस भी हासिल कर पाएंगी। मैं आपको बता दूं कि Bumble IPO के सक्सेस के बाद Wolfe Herd जो है वो अपने आप को एक स्पेशल लीग ऑफ वुमेन में भी शामिल कर पाई है, जहां पे उनके बिजनेस एरिया में उनको जो है यहाँ पे उनके एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। क्योंकि अगर ब्लूमबर्ग रिपोर्ट की माने तो वर्ल्ड की जो 500 बिगेस्ट फॉर्च्यून कंपनीज है उसमें सिर्फ लेस देन 5% ऐसी वुमेन है जो कि सेल्फ मेड वुमेन की कैटेगरी में आती है। वहीं पे ये जो 5% के जो सेल्फ मेड वुमेन की कैटेगरी है उसमें से अमेरिकन लेडीज की जो परसेंटेज है वो यहाँ पे और भी कम है। जहाँ पे इस लिस्ट में ये जो 5% की कैटेगरी है उसमें जो मोस्ट वुमेन आपकी आती है वो आपकी एशिया से आती है। वहीं पे अगर मैं वेल्थ इंडेक्स में सेल्फ मेड मैन की बात करूँ तो वो 1/3 जो हिस्सा है उसको ऑक्यूपाई करते हैं। Wolfe Herd ने अपने Bumble के आइडिया पे तब काम करना शुरू किया था जब उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि वुमेन का जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा सेक्सुअल हैरासमेंट फेस करना पड़ता है। वहीं पे जो Bumble है वो टिंडर के मुकाबले या बाकी जो Dating ऐप्स के मुकाबले यूनिक इसलिए भी बन जाता है क्योंकि यहाँ पे जो है जो वुमेन है वो इनिशिएट करती है, जहाँ पे जो वुमेन है वो यहाँ पे चूज़ कर सकती हैं कि किन के साथ उनको जो है यहाँ पे बातचीत करनी है, जो कॉन्टैक्ट का प्रोसेस है वही यहाँ पे इनिशिएट कर सकती हैं।
पिछले 12 महीने में 559 ऐसे बिजनेसेस थी जिन्होंने अपने आईपीओ को स्टार्ट किया है। उसमें से सिर्फ दो ऐसे बिजनेसेस हैं जिसमें आपका Bumble इंक्लूडेड है, वो यहाँ पे उनकी शुरुआत किसी वुमन ने की है, जिससे ये साफ पता चलता है कि वेल्थ क्रिएशन के मामले में वुमेन जो है वो हमेशा पीछे रही है या फिर यूं कह लें उनको चांस ही नहीं दिया गया। इसके साथ ही ब्लूमबर्ग की एक और रिपोर्ट में ये निकल के आया है कि 500 लोगों ने मिलकर पिछले साल 1.8 ट्रिलियन डॉलर यहाँ पे उन्होंने जो है टोटल वेल्थ क्रिएट किया है, जिसमें से सरप्राइजिंगली 91% जो वेल्थ है वो यहाँ पे जो आदमी है उनके पास मौजूद है, बाकी का जो परसेंटेज है उसमें आपकी औरतें शामिल हैं। वहीं पे विटनी ने जो है अपने बिजनेस जर्नी में कई सारे जो स्टीरियोटाइप्स हैं उनके तोड़ा है। इसके साथ ही अपने Dating App के मदद से जो वुमेन के लिए आइडेंटिटी है वो यहाँ पे वो वापस ला पाई है। इसके अलावा उन्होंने जो उनके इन्वेस्टर्स थे उनको भी अपनी कंपनी की मदद से एक ज़बरदस्त प्रॉफिट भी कमाने में हेल्प किया है। मैं आपको बता दूं कि बिजनेस वर्ल्ड में वुमेन के लिए हैरेसमेंट फेस करना वो एक कॉमन हैपनिंग के तौर पे बन गया है, जहां पे वुमेन हू टेक उनकी एक सर्वे की माने तो 44% ऑफ वुमेन फाउंडर्स जो है वो अपने वर्क प्लेस में किसी ना किसी तरीके का हैरेसमेंट जो है वो ज़रूर रिपोर्ट करती है और उनमें से 1/3 जो हैरेसमेंट्स होता है वो आपके सेक्सुअल हैरेसमेंट के कैटेगरी के अंदर में आता है। इन्हीं सारे इंसिडेंट्स के चलते विटनी ने जो है Bumble App की यहाँ पे शुरुआत की। और मैं आपको बता दूं कि ऑस्टिन टेक्सास बेस्ड ये जो Bumble App है इसकी शुरुआत 2014 में की गई थी, जहाँ पे उन्होंने इस प्रोजेक्ट को टिंडर को लीव करने के बाद शुरू किया था। और मैं आपको बता दूं कि विटनी जो है वो टिंडर की कोर टीम मेंबर भी रह चुकी है। टिंडर को छोड़ने का रीज़न ये था कि भाई विटनी को जो है सेक्सुअल हैरेसमेंट फेस करना पड़ा टिंडर में, जहां पे उनके जो एग्जीक्यूटिव्स थे वो कई सारे डेरोगेटरी नेम्स मतलब गंदे तरीके से उनको जो है बुलाया करते थे, जिसके बाद विटनी ने जो है टिंडर को छोड़ा और इसके साथ ही विटनी ने टिंडर के खिलाफ एक कंप्लेंट भी फाइल की थी। इसके अलावा विटनी को उनके जेंडर के बेसिस पे जो उनका को फाउंडर का पोजीशन था उससे भी उनको हटा दिया गया था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि फिर, अ, ये जो कंप्लेंट फाइल की थी विटनी ने उसको उन्होंने फिर बाहर ही सेटल कर लिया था। बाकी दोस्तों आप लोग ज़रा हमें कमेंट्स में बताइए, अगर तो आप एक गर्ल हैं, क्या आपने, अ, Bumble जैसे Dating App को यूज़ किया है? अगर हाँ तो आपका यूज़र एक्सपीरियंस कैसा रहा है? बाकी अगर आप एक लड़के हैं, मर्द हैं, तो आप ज़रा हमें बताइए कि अगर आपने किसी Dating App को यूज़ किया है, स्पेशली Bumble को, तो आपका उसमें जो है यूज़र एक्सपीरियंस कैसा रहा है, हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, हम ज़रूर आपसे सुनना चाहेंगे। बाकी मुझे उम्मीद है कि Video आपको पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस Video को ज़रूर शेयर कीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे डेली वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। मेरा नाम तौहीदुर रहमान है, मैं आपको मिलूंगा अगली Video में। तब तक आप देखते रहिए next big brand को। Thanks for watching.